दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूं Devesh. दोस्तों आज के इस वीडियो में छह खबरें लेके आए हैं आपके लिए। पाकिस्तानी आटे की चक्की में अब गेहूं नहीं पिस रहा है, लोग पिस रहे हैं, उसकी चर्चा करेंगे। तो अमेरिका को भारत ने लगा दिया है चूना, क्योंकि उनका Petroleum Coke हमने खरीदना बंद कर दिया है। टाटा और अडानी ग्रुप से लेकर जुड़ा हुआ एक इंपॉर्टेंट घटनाक्रम हुआ है, उसकी भी चर्चा करेंगे। सभी खबरें एक से बढ़कर एक हैं, आपको पक्के से मजा आएगा। सबसे पहले दोस्तों आप पाकिस्तान में हालत देख लीजिए, लोग जो है आटे के पीछे दौड़ रहे हैं, भगदड़ मच रही है, मर रहे हैं लोग बाग। जबकि पाकिस्तान की इतनी बुरी हालत है, उसके बावजूद आज ही रिपोर्ट आई है भाई साहब, भारत विरोधी जो एक्टिविटीज हैं उनको फंडिंग जारी है। मतलब खुद के देश का बेड़ा गर्क हो रखा है, उसको सुधारने में इनकी रुचि नहीं है। उल्टा भारत जो आगे बढ़ रहा है उसके रास्ते में रोड़े अटकाना इनकी जिंदगी का एकमात्र लक्ष्य बना हुआ है। अभी भी दुनिया पर राज करने का सपना बिल्कुल बुलंद है, और चूंकि इनकी राह का सबसे बड़ा रोड़ा भारत है, इसलिए उसको हटाने की जद्दोजहद में ये दिन रात लगे हुए हैं। इसी बीच दोस्तों अडानी ग्रुप को लेकर घटनाक्रम आया है कि भैया उन्होंने बंबई की एक रियलिटी कंपनी को, मकान बनाने वाली कंपनी को अंठानवे परसेंट डिस्काउंट पे खरीद लिया है। दोस्तों एनसीएलटी की यही महिमा है कि जो खरीदने वाला होता है उसी को सबसे ज्यादा प्रॉफिट होता है। लेकिन आप देख लीजिए हमेशा जनता टूटती है बिकने वाले पर। सोचो, प्रॉफिट होता है खरीदने वाले को, लेकिन जनता टलती है बेचने वाले पर। अरे भैया बिकने वाली कंपनी तो डूब रही थी, दिवालिया हो चुकी थी। अब आप देख लो, बिकने वाली जो कंपनी है उसमें बैंकों का जो कर्जा था उनको मात्र दो परसेंट मिल रहा है, अंठानवे परसेंट कर्जा तो भैया मिल ही नहीं रहा बैंकों को। अब भैया कंपनी भी डूब गई, बैंक जिन्होंने कर्जा दिया था वो भी बर्बाद हो गए भैया इस रिजोल्यूशन प्रोसेस में। तो आप हमें बताओ, वो लोग जो पब्लिक के रिटेल निवेशक हैं, जो बिकने वाली दिवालिया कंपनी को चढ़ चढ़ के खरीदते हैं, वो कितने अकलमंद हैं, आप स्वयं बताइए। साथ में भाई साहब अडानी ग्रुप अब जो है बीस हजार करोड़ का फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर लेके आ रहे हैं। भारतीय इतिहास का सबसे बड़ा होगा ये कहा जा रहा है। साथ में जनता को डिस्काउंट दिया जाएगा ये भी बताया जा रहा है। लेकिन हमारा एक सवाल है भाई साहब कि ये पैसा कहाँ लगाओगे भाई साहब? तो इनका कहना है साहब ग्रोथ में इस्तेमाल करेंगे, कर्जे को कम करने में करेंगे। तो हम यही सवाल पूछते हैं कि भैया जी एक Atmanirbhar Investor के रूप में क्या हम अपना पैसा ऐसे आदमी को देंगे ताकि वो इस पैसे का इस्तेमाल करके अपना कर्जा कम करे? धंधे में अगर पैसा लगता है हमारा तो हमें खुशी होती है, कर्जा कम करने में लगे तो वो अच्छा नहीं लगता। साथ में दोस्तों इन्वेस्टर कोर्स में हमने आपको पढ़ाया है कि ये जो कंपनियां थी अडानी ग्रुप की, इनका पब्लिक फ्लोट कम था, लेकिन अब जो है एफपीओ आ जाएगा, फ्लोट बढ़ जाएगा, मार्केट में सप्लाई बढ़ जाएगी। यदि सप्लाई ज्यादा होगी तो भाव को चढ़ने में दिक्कत आएगी। तो यहाँ पर हम आपको खरीदने बेचने की राइट ऑफ रिकमेंडेशन नहीं दे रहे, हम सिर्फ यह कह रहे हैं कि जो खबरें अखबार में आती है उन्हें पढ़ के मुंह में पानी आ जाए तो भैया उसके पहले हल्का सा अपने दिमाग का इस्तेमाल कर लीजिए। और सारे कॉन्सेप्ट हमने आपको Atmanirbhar Investor Course में पढ़ाए हुए हैं, तो भैया कोई डरने की घबराने की बात तो है नहीं। साथ में दोस्तों भारत में अभी भी लोग बाग टेस्ला के इंतजार में दुबले पतले हो रहे हैं, लेकिन भारतीय लोगों की जरूरतों को पूरा करने के लिए इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च कर रही है टाटा। टाटा एस, जिससे last mile डिलीवरी की जाती है। या तो आपने इस वाहन का लाभ उठाया होगा, नहीं तो इसको दौड़ते हुए रोड पर तो देखा होगा। अब उसी का इलेक्ट्रिक वर्जन आ रहा है और कीमत भी वाजिब है। यही विशेषता है टाटा ग्रुप की, जिसके लिए हम इसको सलाम ठोकते हैं। साथ में दोस्तों जीरोधा ने अपना रिजल्ट फाइल कर दिया है। उनका कहना है कि साहब हमारा प्रॉफिट डबल हो गया है। तो भैया ये डबल प्रॉफिट कैसे हो गया? किसी ने तो ब्रोकरेज अदा करी है। इसलिए हमारे जो स्टूडेंट्स हैं Atmanirbhar futures and options course में, उन्हें हमने पढ़ाया है कि भैया हमें अपनी ब्रोकरेज कॉस्ट को बढ़ाना नहीं है, क्योंकि भैया ब्रोकरेज में अगर हम ज्यादा पैसा दे देंगे तो ये हमें ही कमाना है। अगर कॉस्ट बढ़ जाएगी तो कॉस्ट कौन कमाएगा भाई साहब हमारी। इसलिए भाई साहब सिर्फ खड़ा करने के लिए सौदा खड़ा करना वो गलत है। जब आपको ट्रेड समझ में आए, आपका कन्विक्शन लेवल हाई हो, तभी आप सौदा क्रिएट करें, नहीं तो भैया शांति से बैठे। आपके पोर्टफोलियो पे चल रही है पावर ऑफ कंपाउंडिंग, क्या दिक्कत है? नहीं तो यदि आप कंपल्सिव ट्रेडर बन जाएंगे, TV, YouTube, Telegram, Instagram, Facebook के एजेंटों की रिकमेंडेशन टिप लेकर Trading करेंगे, तो भाई साहब आपकी जो गाड़ी कमाई है ना, उससे आपका प्रॉफिट नहीं बनेगा, उससे ब्रोकर का धंधा बढ़ेगा और जिस व्यक्ति ने आपको लिंक देके आपका डीमैट अकाउंट खुलवाया है उसकी चांदी कट जाएगी। आपको तो भैया लहू लुहान होना है, वो पक्का है। इसलिए कम ट्रेड करें, जहां विश्वास बहुत अधिक हो, कन्विक्शन हो, वहीं आगे बढ़े। साथ में दोस्तों इतिहास गवाह है, भारत Petroleum Coke खरीदा करता था अमेरिका से। ये Petroleum Coke कुछ नहीं होता भैया, कच्चे तेल से पेट्रोल डीजल निकाल लो तो जो बचता है उसको बोलते हैं Petroleum Coke. उसका इस्तेमाल कोयले की जगह किया जा सकता है। और Venezuela का जो Petroleum Coke है वो अव्वल दर्जे का है, उसमें सल्फर वगैरह नहीं होता। तो अमेरिका से हम खरीदते थे, लेकिन अमेरिका की तुलना में 50 से 60 डॉलर सस्ता दे रहा है Venezuela Petroleum Coke. तो हमने कहा अमेरिका से कि भैया अपना Petroleum Coke धरे रहो अपने पास, हम तो Venezuela से उठा रहे हैं, और लबक के उठा लिया है भारत ने।
भारत की जो सीमेंट फैक्ट्रियां हैं उनकी भट्टियों में अब Petroleum Coke जल रहा है, बिजली भी बन रही है। अमेरिका का हो गया है घाटा, Venezuela को हुआ है लाभ, साथ में भारत ने भी डिस्काउंट की मोटी मलाई उड़ाई है। अब दोस्तों आप स्वयं देख लीजिए, जैसे ही मौका सामने आया भारत ने उसका लाभ उठाया। ठीक इसी प्रकार शेयर मार्केट में जो मौके आते हैं उनका लाभ उठाने के लिए आप सीख लीजिए टेक्निकल और fundamentalanalysis की कलाएं। सब आपको सिखा देंगे एक कोर्स में, Atmanirbhar Investor Course के माध्यम से। और दोस्तों ध्यान रखिएगा, जो नॉलेज हम आपको Atmanirbhar Investor Course के माध्यम से मुहैया करवाएंगे वो आपको पचास हजार से एक लाख रुपए देने के बावजूद अन्य कोर्सेज में नहीं मिलेगी। ये कोर्स अनमोल है, इसका लाभ उठाएं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, उस पर क्लिक करके ज्वाइन कीजिए। और ध्यान रखिएगा, आपको साथ में मिल रहा है एक लाख रुपए का joining bonus life time validity के साथ। धन्यवाद, जय श्री राम।